आज हम लोग बात करने वाले हैं BA part 1 history honours का। आ, ये पेपर 1 का चैप्टर 2 है। चैप्टर 2 का हम लोग objective question देख रहे थे। चैप्टर 2 का हम लोग objective question देख रहे थे और objective question का भाग 1 बहुत अच्छा से हम लोग देख लिए थे। आज ये भाग 2 है और ये चैप्टर 2 जो सबसे महत्वपूर्ण है, स-, ये आपको पता है कि zero to hero बैच के तहत हम लोग पढ़ रहे हैं। सबसे पहले चैप्टर कंप्लीट करते हैं, उसके बाद उसका objective question, उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन। चैप्टर कंप्लीट कर लिया और भाग 1 तक objective question देख भी लिए था, देख भी लिए हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां से देख सकते हैं, या इसी चैनल पर प्लेलिस्ट भी अलग से बना हुआ वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं objective question का ये भाग 2 है। भाग 2 में 11 नंबर क्वेश्चन है कि किस बौद्ध साहित्य में मौर्य शासक अशोक के बारे में सूचना मिलती है। कौन से बौद्ध साहित्य में मौर्य शासक अशोक के बारे में सूचना मिलती है? विनय पिटक, सूत पिटक, अभिधाम या महाभाष्य। तो ये अभिधाम पिटक में सूचना मिलती है सम्राट अशोक के बारे में। अब सम्राट अशोक के बारे में कैसे सूचना मिलती है? विनय पिटक और सूत पिटक, आपको पता है कि तीनों पिटक जो है वो त्रिपिटक के अंतर्गत आते हैं। त्रिपिटक। अब त्रिपिटक में दो गो विनय पिटक और सूत पिटक की जो रचना हुई थी प्रथम बौद्ध संगीति के दौरान हुई थी। कब? प्रथम बौद्ध संगीति में हुई थी। और प्रथम बौद्ध संगीति के समय राजा अजातशत्रु था, अजातशत्रु। और अभिधाम पिटक की जो रचना हुई थी वो तृतीय बौद्ध संगीति में हुई थी। कब हुई थी? तृतीय बौद्ध संगीति। तृतीय बौद्ध संगीति के समय शासक कौन था? सम्राट अशोक। और उसी के शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन करवाया गया था और ये अभिधाम पिटक की रचना की गई थी। तृतीय बौद्ध संगीति में अभिधाम पिटक की रचना की गई थी, इसीलिए सम्राट अशोक के बारे में उसमें सूचना मिलती है। तो तृतीय, अम, जो बौद्ध संगीत, अ, साहित्य में मौर्य शासक अशोक के बारे में किसमें सूचना मिलती है? अभिधाम पिटक में। और इसकी रचना कब की गई थी? तृतीय बौद्ध संगीति के दौरान की गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? सिकंदर के साथ कौन भारत आया था? सिकंदर के साथ देखिए भारत ऐसे बहुत सारे लोग आए थे, सैनिक आए थे, उसके बहुत सारे मंत्री आए थे, सलाहकार आए थे, सेनापति आए थे, लेकिन इसमें जो सबसे प्रमुख था वो कौन था? डायमेकस, नियारकस, मेगास्थनीज या डी, इनमें से कोई नहीं। तो ये नियारकस जो था वो सबसे प्रमुख था, सिकंदर के साथ भारत आया था। ये भारत के बारे में अपने पुस्तकों में वर्णन किया है, भारत के बारे में वर्णन किया है। ये एक लेखक थे, एक पर एक ये कौन था लेखक, इसको कवि भी कह सकते हैं, कवि भी था, ये सलाहकार भी था, सिकंदर को सलाह भी देता था। सिकंदर कौन सा देश से आया था? यूनान से आया था, ध्यान रखिए कौन सा, यूनान से आया था सिकंदर। तो इसके साथ कौन भारत आया था? नियारकस। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला है? मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला हुआ है? नीलगिरी पहाड़ियों से, शिवालिक पहाड़ियों से, नर्मदा घाटी से, डी में से कोई नहीं। नर्मदा घाटी से ये भारत के, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य नर्मदा घाटी से मिला हुआ है। आप प्राचीन समय में देखेंगे कि मानव का जो बसावट है, बसावट का मतलब कहाँ पर बसे हुए थे, वो देखिएगा नदियों के किनारे ही अक्सर उनका घर मिलेगा, वो रहना उनका नदियों के किनारे ही मिलेगा। आप सिंधु सभ्यता आगे पढ़ाएंगे वो देख लीजिएगा, सिंधु सभ्यता के लोग सिंधु नदी और उसके, अ, जो सहायक नदी है उसके आसपास ही रहे हैं। फिर ये सबसे पहला जो मान-, मानव सर, अ, स-, मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य नर्मदा घाटी से मिला हुआ है, नर्मदा नदी के किनारे। फिर गंगा नदी के किनारे ये मगध देखिएगा तो मगध इतना मा-, बड़ा महाजनपद जो था वो गंगा नदी के किनारे था। मतलब को सब कोई ना कोई नदियों के किनारे ही था। क्यों ऐसा होता था कि सब, अ, जो थे प्राचीन समय में नदियों के किनारे हुआ करते थे ये सब स्थान क्यों थे? इसका प्रमुख एक कारण था जल की आपूर्ति। जल की आपूर्ति हो जाया करती थी नदियों के कारण। और उस एक बात, उस समय का मुख्य पेशा कृषि होता था। प्राचीन समय में कृषि और पशुपालन, कृषि और पशुपालन हुआ करता था। तो कृषि कहाँ पर उपजेगा? नदियों के किनारे ही ना। उस समय कोई बड़ा बड़ा नहर तो था नहीं, नहर बाद में शासकों द्वारा बनवाया गया। तो लोग बारिश पर निर्भर रहते थे और नदियों पर निर्भर रहते थे। तो कृषि के लिए उपयुक्त जगह था क्योंकि नदियों के किनारे अच्छा फसल हुआ करता है और जलोढ़ मिट्टी भी आता है और पशुपालन भी ठीक ठाक घास का मैदान भी मिल जाता है। इसीलिए अधिकतर देखिएगा प्राचीन समय में लोगों के जो रहने का स्थान है वो नदियों के किनारे ही रहेगा। और एक बात, व्यापार करने के लिए उस समय अधिक प्रयोग नावों का किया जाता था। नदी एक दूसरे से जुड़े रहते थे, नदियों से ही व्यापार किया, नदी में अपना नाव सामान पर लाद कर लेकर जाया, जाया जाता था, क्योंकि अधिक अधिक सामान वस्तु भी बैलगाड़ी से नहीं ढोया जा सकता था। इसीलिए नदियों के किनारे कृषि के लिए, पशुपालन और व्यापार के लिए लोग रहते थे। तो मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य नर्मदा नदी घाटी से मिला हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, मुद्रा राक्षस की रचना किसने किया है? मुद्रा राक्षस की रचना किसने किया था? पाणिनि, पतंजलि, विशाखादत्त या कालिदास? तो ये विशाखादत्त ने मुद्रा राक्षस की रचना किया है। अब बताइए मुद्रा राक्षस में किस चीज के बारे में वर्णन है? आ, हम जब चैप्टर पढ़ा रहे थे उस समय बताए भी थे मुद्रा राक्षस में किस चीज़ के बारे में वर्णन है, आपको कमेंट में लिखकर जरूर बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, इंडिका की रचना किसने किया था? इंडिका जो है, इंडिका जो पुस्तक है उसकी रचना मेगास्थनीज, नियार्कस, डायमेकस, डी इनमें से कोई नहीं, तो मेगास्थनीज ने किया था। ये किसके दरबार में था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत था। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत था। और ये किसके द्वारा भेजा गया था? सेनापति, ये सिकंदर के सेनापति के द्वारा ये राजदूत भेजा गया था। उसका नाम था ओम सेलुकस निकेटस। उसका सेनापति का क्या नाम था? सेलुकस निकेटस। से-, सिकंदर के सेनापति सेलुकस निकेटस के द्वारा मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया था। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में कौन सा मंडल सोम को, अ, ऋ-, ऋग्वेद में कौन से मंडल में सोम का वर्णन है या सोम का, सोम को समर-, अ, समर्पित किया गया, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। पांचवा मंडल में, छठवां मंडल में, आठवां, नौवां मंडल में। तो नौवां मंडल सोम के बारे में वर्णन है। नौवां मंडल में किसका वर्णन है? सोम के बारे में वर्णन है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। इस चैप्टर पढ़ाते समय हम बताया भी थे। अगला क्वेश्चन क्या है, इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? हिस्ट्री का, जो इतिहास का पिता है वो किसको कहा जाता है? फादर ऑफ हिस्ट्री किसको कहा जाता है? मेगास्थनीज, हेरोडोटस, टॉलमी या डी इनमें से कोई नहीं। हेरोडोटस को, क्योंकि इसने पुस्तक ही लिखा था हिस्ट्री, हिस्ट्री पुस्तक की रचना इसी की है। हिस्ट्री, हिस्ट्री की रचना किसकी है? इसी की है, हेरोडोटस की रचना हिस्ट्री, तो इसलिए इतिहास का पिता हेरोडोटस को कहा जाता है। आगे क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में कौन अथर्ववेद, निम्न में कौन अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ है? अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ शतपथ, पंचविश, गोपथ, डी इनमें से कोई नहीं। तो ये गोपथ है जो अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ है, और गोपथ ही एक है जो अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ है, और कोई अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ नहीं है। तो अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ कौन है? गोपथ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है, मिलिंद पन्हो की रचना किसने किया था? मिलिंद पन्हो की रचना नागसेन, बाणभट्ट, विशाखादत्त या कालिदास। नागसेन ने मिलिंद पन्हो की रचना किया था। यह एक बौद्ध ग्रंथ है, बौद्ध ग्रंथ है। नागसेन एक बौद्ध भिक्षुक था और ये बौद्ध भिक्षुक था, और इसका, इसका और एक मिनांडर, मिनांडर, मिनांडर जो यूनान का शासक था मिनांडर, इन दोनों के बीच में, नागसेन और मिनांडर के बीच में जो कुछ भी बातचीत होता है, प्रश्न उत्तर जो भी किया जाता है मिनांडर के द्वारा, और नागसेन इसका आंसर देता है, इन दोनों के बीच जो भी बातचीत होता है वो एक पुस्तक में रचना किया गया जिसका नाम है मिलिंद पन्हो। किसने रचना किया था? ये रचना नागसेन ने किया था, ध्यान रखिएगा। इसका रचयिता कौन था? नागसेन। मिलिंद, मिलिंद पन्हो के जो रचयिता था वो कौन था? नागसेन था। इसका आंसर हो जाएगा नागसेन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में कौन व्याकरण ग्रंथ है? कौन सा व्याकरण ग्रंथ है? मालविकाग्निमित्रम, अष्टाध्याय, मुद्रा राक्षस या अर्थशास्त्र। तो अष्टाध्याय जो है वो व्याकरण ग्रंथ है। अष्टाध्याय क्या है? व्याकरण ग्रंथ है। तो हमें लगता है समझ में आ गया होगा। अब इसमें और भी objective question, और objective question के एक क्लासेस में, उसके बाद objective question खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे। हमें लगता है समझ में आ गया होगा। इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं। हमें लगता है समझ में आ गया होगा।